दूस्तों राइस्तान के अजमेर में एक ऐसा मंदिर है जिसकी रखवाली एक बंदर करता है और मंदिर में आने जाने वाई लोगों को अपना आसिरवाद भी प्रजान करता है दूनिया में आज भी ऐसी चीजें हैं जो बिस्वास से परे हैं और कई मावलों में तो बिग्ञान भी इसका ताकी कान नहीं धूर पाया अजमेर के बजलंगवर में एक हनुवान मंदिर है जहां का नजारा कुछ ऐसा ही देखने के बाद आपको अपनी आखों पर यकीन ही होगा यहें एक कावी प्राचीन मंदिर है जिसकी मानता पर लोग विश्वास भी करते हैं इस मंदिर की खास बात यह है कि इसकी देख़वार कोई इंसान ने बलकी एक बंदर करता है जिसका नाम है रामू रामू नाम का बंदर पिछले आट वसों से मंदिर की सेवा कर रहा है आने जाने वारे भक्तों के सिर्पा हाथ रखकर आसिर्वार भी पिर्यान करता है एक बुद्धिमान और एक समझदार इंसान की तरह रामू मंदिर की हाथ ऐसे सेवा करता है रामू यहीं खाता है और यही सोता है आति के दोवान रामू मंदर में रखे घंटे की जैलर को पकर्ड का बजाता रहता है। और सांति भयन के दोवान गाता और नाष्ता भी है। हनवान चल्षा के दोवान वहां पर ध्यान कर बेटका उन्हें सुनता भी है रामू अपने माथे पर टीका भी लगाता है यहां आने वाले भक्त रामू के पैर धोते हैं और बदले में रामू उन्हें आसिवात देता है मंद्री के चौकीडार ओमकार सिंग के मताबिक रामू आठ साल पहले किसी मदारी की यहां से छूट कर भाग गया था और भटकते भटकते यहां पर आप पहुंचा दोस्तों जब रामू आया था तो काफी बिमार था लेकिन वहां के चौकीडार ने उनकी मलत की थी तब से रामू की और चौकीडार की दोलों की दोस्ति गहरी हो गई वहां के इस्तानी लोगों का कहना है कि जब से रामू मंदिर में हनवान जी की जो पैत्मा है उसका मुझ खुला है इस से भक्तों के दोरा अर्फित किया गए पसाथ सीरे हनुआ जी के मुझ तक पहुंसता है इस मंदिर पसेत में काफी इस्ताथ खुला है और नईया चाहने का इस्तान कभूत्रों को दान डालने का इस्तान मनवाया गया है मंदिर तक जाने के लिए पहाड़ी ओपा सीड़ी बनी है यहां पर लाल फत्तर लगे हैं जिन पर बैठने की मना ही है दूस्तों मंदिर तो 30 दिन खुलता है लेकि इस बात का हमेशा ध्यान रखे कि मंगलवार के दिन 12 वज़े से लेकि 4 वज़े के बीद पस अजमेर रेलवे इस्टिशन से 2 कुलूमीटर की दूरी पर हवाई मार्ग नजदी की एयरपोड जैपोड इस्टिट संगनेर अंटराश्टी हवाई अड़ा यहां से लगवग 140 कुलूमीटर की दूरी पर है रायस्तान के अजमेर में इससे बज़ेंग मली मंदिर के समन मे चोटी सी जानकारी अगर आप लोगों को अच्छी लगी हुई हो तो इसलिए चैनल को लाइक कर देना अगर चैनल में पहली बार आप आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना बैल आइग घंटिकों प्रेस कर देना को कि मैं इसी तरह यूसफुल कंटेंट हमेसा बदा काल चैनल को पहली बार देख रहे हों और अपहनौन कोद भक्त हो तो मैंने मंदर के समयनके और हनमान जी में बहुत वीडियो समय मना रखें आप जाकर देख सकते हैं और आपको वीडियो रेका बहुत मज़ा आएगा ज구요 चाह जयर आड़ does व